1.85 billion dollar. अब ये देखें, एक मतलब इंडिया की एक एक कंपनी जो है वो पूरी दुनिया में किस तरह बिजनेस कर रहे हैं।
adani साहब केन्या के अंदर जो एक एयरपोर्ट है जो कि चाइना उस पर कंट्रोल स्टैब्लिश करना चाहता था,
दोस्तों, भारत के जो प्राइवेट सेक्टर है वो इतना बड़ा हो गया है कि अब जो adani ग्रुप है, it is about to take over Kenyan airport.
Adani साहब ने केन्या का वो जो जिबूती एयरपोर्ट है, नैरोबी एयरपोर्ट है, Nairobi Jomo Kenyatta international airport, उसको ओवरटेक कर लिया।
ये देखें, एक मतलब इंडिया की एक एक कंपनी जो है वो पूरी दुनिया में किस तरह बिजनेस कर रहे हैं कि adani ग्रुप कीनिया की हुकूमत को 1.75 अरब डॉलर से ज़्यादा पैसे देगा और वो जो जोमो केन्याता इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो 30 साल की लीज पे ले रहा है।
तो बस I think obviously global recognition इज्जत की बात है। इज्जत जो जिसने कमा ली वो तो वैसे ही अमीर हो।
और ये दुनिया में इंडिया से बाहर पहला एयरपोर्ट है जो कि अब उसको कंडक्ट करने का काम, उसको चलाने का काम, उसको मैनेज करने का काम adani साहब करेंगे।
तो ये जो कर रहा है ना गौतम adani, ये हमें समझने की जरूरत है कि इंडिया के लिए ये सब चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर अमेरिका एक्सपैंड कर रहा है दुनिया में तो अमेरिका की सरकार एक्सपैंड नहीं कर रही, अमेरिका की कंपनीज एक्सपैंड कर रही।
adani साहब केन्या के अंदर जो एक एयरपोर्ट है जो कि चाइना उस पर कंट्रोल स्टैब्लिश करना चाहता था, adani साहब ने केन्या का वो जो जिबूती एयरपोर्ट है, नैरोबी एयरपोर्ट है, Nairobi Jomo Kenyatta international airport, उसको ओवरटेक कर लिया है। और ये दुनिया में इंडिया से बाहर पहला एयरपोर्ट है जो कि अब उसको कंडक्ट करने का काम, उसको चलाने का काम, उसको मैनेज करने का काम adani साहब करेंगे। अब इसका दूसरा पार्ट कि भाई adani साहब वहां पर इतना इन्वेस्टमेंट क्यों करेंगे, वो एयरपोर्ट कैसे चलाएंगे, क्या फायदे का सौदा है? तो देखिए आंसर है हाँ। दुनिया में अगर सबसे ज्यादा तेजी से कहीं पर पॉपुलेशन बढ़ रही है तो वो अफ्रीका है। कई कंट्रीज अफ्रीका के ऐसे हैं जहां पर अब अगर आप देखेंगे तो 20% की रेशियो से वहां पर पॉपुलेशन बढ़ रही है। अब क्योंकि पॉपुलेशन वहां है तो मार्केट भी वहां है, मार्केट वहां है तो कंजम्पशन भी वहां है। और सबसे बड़ी बात, अनटच्ड सी कंट्रीज है। यूरोप की पॉपुलेशन डाउन हो रही है, कनाडा की पॉपुलेशन डिक्रीज हो रही है, अमेरिका की पॉपुलेशन अगर बढ़ रही है तो वहां के अमेरिकन्स की वजह से नहीं बल्कि जो इमिग्रेंट्स है उनकी वजह से बढ़ रही है।
इंडिया की पॉपुलेशन भी स्टेगनेशन की फॉर्म में है। अरेबियंस को अगर आप देखेंगे तो वहां पर भी बहुत ज्यादा पॉपुलेशन का ग्रोथ नहीं है। साउथ ईस्ट एशिया से, चाइना, जापान, कोरिया से, रशिया से सबकी पॉपुलेशन आपको डिक्रीज होती हुई नजर आएगी। लेकिन दुनिया में अगर किसी एक कॉन्टिनेंट में पॉपुलेशन बढ़ रही है तो वो अफ्रीका में है। और दूसरी बात, वहां पर जो मिनरल रिसोर्सेज हैं वो सबसे ज्यादा हैं और वो अभी भी अनएक्सप्लोर्ड हैं। इसीलिए कभी आप देखोगे तो अमेरिका के बिल गेट्स जो है वहां पर बहुत बड़े नंबर में जो फर्टाइल लैंड है उसे परचेज कर रहे हैं और कौड़ियों के दाम परचेज कर रहे हैं। इसी तरीके से आप देखोगे तो चाइना वहां के जितने भी मिनरल रिसोर्सेज वगैरह हैं उन सबको कब्जा करने पर लगा हुआ है। ऐसी सिचुएशन में अगर आप देखेंगे तो इंडिया वहां पर एक ऐसा प्लेयर रहा है जिसने अफ्रीका की जो लाइफ है उसे इजी बनाया है, उसे लूटने नहीं पहुंचा।
दोस्तों, भारत के जो प्राइवेट सेक्टर है वो इतना बड़ा हो गया है कि अब जो adani ग्रुप है, it is about to take over Kenyan airport. या कि Adani group is a big conglomerate, और ये जो सोच रहे हैं और टेक सोच कर रहे हैं, प्लान हो गया सब कुछ, सारी कुछ कंप्लीट हो गया कि नैरोबी का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसमें जो है उसको टेक ओवर करने की बात हो रही थी। अब ये देखें, एक मतलब इंडिया की एक एक कंपनी जो है वो पूरी दुनिया में किस तरह बिजनेस कर रहे हैं कि adani ग्रुप कीनिया की हुकूमत को 1.75 अरब डॉलर से ज़्यादा पैसे देगा और वो जो जोमो केन्याटा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो 30 साल की लीज पे ले रहा है। अब वहाँ पे कह रहे हैं कि ये इतनी बड़ी अमाउंट नहीं है। जाहिर बात है, हुकूमत ने जब फैसले करती हैं तो हुकूमत सारे फैसले पहले कर लेती हैं। फिर कीनिया ह्यूमन राइट्स कमीशन को कौन पूछेगा और उसकी चीज़ों को तो ओवर रूल कर दिया जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने कहना है कि हमें तो पैसे चाहिए और ये हैवी लोअर कोर्ट है। और वो कह रहे हैं कि जी adani साहब ने जो प्रपोजल दिया है वो अनअफोर्डेबल है। adani का प्रपोजल जो है that is for the government of Kenya, not for the courts और for the human rights commission of Kenya के लिए तो नहीं है। और जाहिर बात है जब प्राइवेट सेक्टर आता है तो उसने उसको कामयाब बनाना होता है। जिस तरह पाकिस्तानी जो एयरपोर्ट से सुनने में आ रहा है UAE और बाकी मुल्कों को दिए जा रहे हैं। बहरहाल अब देखिए adani ग्रुप जो है ये अगर फॉर एग्जांपल कीनिया में, यही तो बात है कि अफ्रीका के अंदर जब इंडिया और अमेरिका ये कहते हैं India America dialogue on Africa क्यों है, इसी वजह से है कि इंडिया का जो प्राइवेट सेक्टर है और इंडिया का जो गवर्नमेंट सेक्टर है उसकी बहुत ज़्यादा पेनिट्रेशन है, ठीक है जी। और ये जो तकरीबन 2 अरब डॉलर के करीब है, ये मेरा ख्याल है इससे कोई 18% स्टेक्स जो हैं वो बढ़ने जा रहे हैं, वो इंडिया के पास आएंगे। अब देखें ये फॉर अ मोमेंट तो ये लग रहा है सेटबैक है, इंडियन गवर्नमेंट जो है वो चाहती है कि अफ्रीका के अंदर हमारा इन्फ्लुएंस बढ़े, क्योंकि वहाँ पे चाइना का इन्फ्लुएंस है। सो जहाँ जहाँ पे modi साहब समझते हैं कि अगर इंडियन गवर्नमेंट कुछ नहीं कर पा रही तो वो उस प्राइवेट सेक्टर को आगे कर देते हैं ताकि वो वहाँ पे आगे जाएं। अफ्रीका अब आपको पता है तकरीबन 55 ममालिक हैं। अफ्रीका के ऊपर तो पहले इंडिया ने एक एहसान किया कि उनको G20 का मेंबर बना दिया।
लास्ट ईयर जब आपको याद होगा। अब 55 स्टेट्स हैं, G20 का फुल मेंबर बना दिया, ठीक है जी। और वो कहा जी कि आपकी जो आवाज़ है वो तो ग्लोबल साउथ की आवाज़ है, तो हम तो उसको प्रमोट करेंगे, लेकिन technically they also want to push back China। India और अफ्रीका की जो बायलैटरल ट्रेड है, कहा जा रहा है कि ये 200 बिलियन डॉलर तक हो जाएगी 2030 तक। By now it is about 90 billion dollar। So इसमें देखें कि जो इंडियन इन्वेस्टमेंट है अफ्रीका के अंदर वो तकरीबन 150 बिलियन डॉलर के करीब होने जा रही है। अगले दिन आपको याद है मैंने बताया था कि चाइनीज प्रेसिडेंट जो हैं वो किस तरह को 50 अरब डॉलर के करीब अफ्रीका में लगा रहे हैं, वो इंडिया के कॉम्पिटिशन में लगा रहे हैं। सो ये चीज़ें बड़ी सीरियस हैं। सो why Chinese president, आप वो जिसे कहते हैं ना, चाइनीज प्रेसिडेंट क्या समझते हैं कि हमें क्यों करीब होने की ज़रूरत है, why we need to get closer with the जिसे वो कहते हैं ना अफ्रीका, यही वजूहात है। अब श्रीलंका जो है उसने भी एक 20 ईयर का power purchase agreement Adani group के साथ किया हुआ है। adani ग्रुप बांग्लादेश को भी जो है वो पावर दे रहा है। अब श्रीलंका के अंदर फॉर एग्जांपल जो adani ग्रुप 20 साल की पावर परचेज देगा, वो करेगा, पावर सेक्टर में आ रहा है, वो तकरीबन 450 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट है। विंड पावर स्टेशन लगाएंगे मुख्तलिफ जगहों के अंदर, वो 500 मेगावाट की इनकी कैपेसिटी बढ़ेगी। अब क्वेश्चन ये है कि इंडिया जो है, so it's getting very, so India अपने प्राइवेट सेक्टर को एज ए टूल इस्तेमाल कर रहा है, जैसे अमेरिका अपने प्राइवेट सेक्टर को टूल इस्तेमाल करता है, जैसे मेटा है, जैसे बाकी ये जो ग्रुप्स हैं, ठीक है, they are part of the private sector जो है वो। और हुकूमतें अगर प्राइवेट सेक्टर को बूम ना दें, ठीक है, तो प्राइवेट सेक्टर कभी भी नहीं उठ सकता। प्राइवेट सेक्टर के पीछे सपोर्ट है हुकूमत की। और narendra modi ने ये वैसे जो कांग्रेस जो पार्टी बात करती है ना, adani अंबानी, वो क्रिटिसिज्म तो जरूर करते हैं, लेकिन एक चीज याद रखें, ये जो narendra modi ने इनको सपोर्ट किया है, they are enhancing India's power। मुझे इस चीज की बड़ी अच्छे से समझ है कि इसमें प्रॉब्लम जरूर आते होंगे इंडिया वहां पे, क्योंकि एक सेक्टर को, एक कंपनी को बहुत ज्यादा पावर दे दी गई है, लेकिन आपसे उससे रिटर्न ग्लोबल इंटरेस्ट भी तो अचीव कर रहे हैं। अब देखें कि जो इंडिया का इन्फ्लुएंस श्रीलंका में इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में इंडिया की गवर्नमेंट का सिस्टमेटिकली इंक्रीज कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ चाइना को काउंटर करने के लिए।